नमस्कार इल्विन क्लासेज में आप लोगों का बहुत-बहुत स्वाज़त है आप हमारे चैनल को जादे से जादे सब्सक्राइब्स, लाइक और सेयर करते रहें आपदा एवं आपदा प्रबंधन के पाठ में हम लोग पहले प्रकार की आपदा प्रकृतिक आपदा के बारे में विस्त Nether अध्यान कर चुके हैं आज नई कच्छा और आपदा का दूसरा प्रकार मानवी आपदा हम लोग पढ़ेंगे मानुई आपदा किसे कहते हैं हम अपने तकनीकी एवंपरद्योकी ज्यान के माध्यम से ऐसी अनेक बस्तुए निर्मित करने लगे हैं जिनका प्रयोग करने वरक रखाओं में लापरवाही होने पर भीशन दुरघटनाय घटित होती है इन ही दुरघटनाओं को मानोई आपदा या मानो आपदा कहते हैं ठीक मानो आपदा जैसे आपका भोपाल में 2-3 दिसंबर 1984 को मिथाईल आइसोनेट गैस के रिशाओ से जो घटना घटी वो भोपाल गैस त्रास्दी के नाम से है और 1984 का दिसंबर का वह दिन एक बेहत रास्दी वाला दिन है आज भी वहाँ पर आप जो लोग पैदा होते हैं उनमें विकलांगता के लक्षन को आप देख सकते हैं चेरोनोबिल नावकी दुरघटना भी ऐसी ही है अमेरिका द्वारा जापान के हिरोसिमा और नागासा कीपर जो परमाड उगबं गिराया गया था वो भी मानुई आपदाओं को जन्म दिया अभी विसाखा पत्नम में इस्टाइरिन गैस का रिसा हुआ वो भी मानुई आपदा है हम इसी प्रकार की महत्तोपूर्ण आपदाओं को देखेंगे पहली उसमें लेते हैं एट्स एक मानुई आपदा एट्स AIDS एट्स का पूरा नाम कई परिक्षाओं में पूछा जाता है इसका पूरा नाम Acquired Immuno Deficiency Syndrome है इसके विसाण कौन है एट्स का विसाण कौन सा है HIV HIV का फूल फार्म क्या है Human Immuno Deficiency Virus इससे क्या होता है HIV वाइरस जब स्वस्त मानों के सरीर में प्रोवेस करता है तो स्वस्त मानों के सरीर के अंदर रोगों से लड़ने वाली जो चमता है वो खतम हो जाती है या वाइरस कैसे फैलता है इसका संक्रमर्थ मतलब HIV कैसे फैलता है HIV का संक्रमर्थ खून या अंता स्रावित पदार्थों का रोगी व्यक्ति से स्वस्त सरीर में पहुँचने से होता है कोई HIV पाजेटिव व्यक्ति है और हेल्दी ब्यक्त के सरीर में जब उसका खून या अंतास्रावित पदार्थ पहुंचता है तो वो भी HIV निगेटिव से HIV पाजिटिव हो जाता है इसके बचाओ के लिए क्या करना चाहिए इसके बचाओ के लिए हमें भी संक्रमित सुई का प्रियोग नहीं करना चाहिए रक्त चढ़ाया जाने से पुरू उसकी जाच करनी चाहिए और इसी प्रकार के उपायों को अपने दिन चर्या में सामिल करके हम AIDS जैसी घातक बिमारी से अपना बचाओ कर सकते हैं दूसरी मानवी आपदा है इबोला मानवी आपदा इबोला मानवी आपदा इसका इबोला ही नाम क्यों पड़ा Democratic Republic of Congo में इबोला नदी के समीप इस्थित एक गाउं में यह संक्रमर मिला इसलिए इस बिमारी का नाम इबोला बिमारी पड़ा ठीक है यह भी बिमारी एक संक्रमित बिमारी है बिसान जनित है मतलब बिसान से होती है इस बिमारी की पहचान कैसे की जाती है इस बिमारी में सरीर के नसों से खून बाहर आ जाता है आना सुरू हो जाता है जिसके कारण अंदरूनी रक्तसराव होता है अंदरूनी रक्तसराव होने के कारण इस बिमारी का एक दूसरा नाम अर्थात इबोला बिमारी का दूसरा नाम रक्तुस्रावी ज्वर भी कहते हैं परिक्षा में थोड़ा गुमाता है तो अगर पूछेगा आपसे कि रक्तुस्रावी ज्वर किस वाइरस के कारण होता है किस विसाडू के कारण होता है तो रक्तुस्रावी ज्वर जो होता है वो इबोला वाइरस के कारण होता है इबोला के लक्षण कौन कौन से है इबोला होगा इसका लक्षण कौन कौन सा है देखिए अब दूसरा है इबोला हमारी मानुई आपदा या किस से होता है ये भी विसानुजनित बिमारी है अर्थाद वाइरस से फैलने वाली बिमारी है इबोला बिमारी किस वाइरस से फैलती है तो इबोला बिमारी इबोला वाइरस से फैलती है इस बिमारी का नाम इबोला ही क्यों पड़ा क्योंकि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक अफ कांगो के इबोला नदी के किनारे इस्थित एगाउं में इस बिमारी की पहचान हुई थी इसलिए Democratic Republic of Congo के इबोला नदी के नाम पर इस रोग का नाम इबोला रोग हुआ ये एक संक्रामक बिमारी है बिमारी की पहचान कैसे होती है इस बिमारी में सरीर के नसों से खून बाहर आना सुरू हो जाता है सरीर के नसों के अंदर से खून बाहर आएगा जिसके कारण अंदरूनी रक्तसराव होगा ठीक है इसी कारण इसे रक्तसरावी जवर भी कहते हैं अर्थातिय विसान जनित रोग है या एक बहुत ही खतरनाक रोग है इसका अभी तक इलाज नहीं हो, मतलब ठीका करन इसका नहीं निकल पाया इंसुलेशन अभी इसकी वेक्सीन नहीं बन पाई है, इसमें क्या होता है तो गले में कफ होता है उल्टी दस्त का आना होता है आखे लाल हो जाती है सिरदर्द होता है रक्त का वाहर आने लगता है आद इसके लक्षण होते हैं इसका फैलाओ कैसे होता है संक्रमित जानवर बंदर सूर या चमगादर आद तथा जो इबोला संक्र हैं उनके पसीने लार या संक्रमित रक्त के सीधे संपर्क में आने पर यह बिबारी फैलती है अर्थातएड, इभूला बिमारी यह संक्रमित जानवर बंदर, सुवर, चमगादर ये पय्यूचकर पर इसका फेला हो ता है एक और इसका महत्यपुर्ण प्रस्नि ये पूछता है कि जो इबोला संक्रमर है वो airborne है कि नहीं है। तो जो इबोला संक्रमर है वो सांस के जरीये नहीं फैलता है, अर्थात airborne नहीं है। अब देखिए, दूसरा हम लोग का एक भीसर है आपदा प्रवंधन की सनस्थागत सनरचना। इसमें आपदा प्रबंधन क्या है? आपदा प्रबंधन से हमारा क्या तातपर है? आपदा से जानमाल का नियुनतम हरास हो. मतलब कोई भी आपदा आए उससे जो जानमाल की जो छती हो उसकी मात्रा नियुन हो. उसके लिए किये जाने वाले उपाए? या प्रबंधन को हम क् आपदा प्रबंधन काते हैं, आपदा प्रबंधन की अगर परिभासा लिखने को आए, तो हम लिखेंगे कि आपदा से जानमाल का नियुनतम हरास हो, इसके लिए किये जाने वाले उपाय आपदा प्रबंधन हैं, ठीक है, इसी आपदा प्रबंधन को ध्यान में रखते कब पारित किया गया, तो Disaster Management Bill वर्ष 2005 में भारती संसद्वारा पारित किया गया, जब 2005 में Disaster Management Bill पारित हो गया, तो उसी के ओ आधार मानकर NDMA का गठन हुआ, NDMA मतलब National Disaster Management Authority, इसका हिंदी में राष्टी आपदा प्रवंधन प्राधिकरण का गठन हुआ, प्रस्ण ये भी प मंत्री होता है, ठीक, इनी आपदा प्रवंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है, तो जिस राज्य का आपदा प्रवंधन प्राधिकरण होगा, उस राज्य का मुख्यमंत्री इसका अध्यक्ष होगा, इसी प्रकार जिला आपदा प्रवंधन प्राधिकरण का होता है देखिए आज हम लोग आपदा एवं आपदा प्रबंधन से संबंधित जो दूसरे प्रकार की आपदा थी मानुवी आपदा के बारे में पढ़े मानुवी आपदा क्या है मानुवी आपदा मतलब व्यक्त कि मानों के लापरवाही से होने वाली आपदा को दुरघट syndrome होता है, AIDS किस विशाणू के कारण फैलता है, HIV विशाणू के कारण फैलता है, HIV का पूरा नाम क्या होता है, Human Immuno Deficiency Virus होता है, इसमें क्या होता है, तो जब HIV वाइरस फैल जाता है, तो मानों सरीर में रोगों से लड़ने की छमता धीरे-धीरे नश्ट हो जाती है, ठीक है, इसको फैलने से कैसे रोका जाए, तो इसको फैलने से रोकने के लिए हमें संक्रमित सुई का प्रियोग नहीं किया जाना चाहिए, जो रख चढ़ाया जाता है, उसको चढ़ाया जाने से पुरू उसकी जांच होनी चाहिए उसके बाद दूसरा हम लोग मानों आपदा पर है इबोला मानों आपदा इबोला डेमोक्रेटिप रिपब्लिक आफ कांगो जो देश है उसमें इबोला नदी के किनारे इस्थिते गाउं से इस बिमारी की पहचान हुई इसलिए उस नदी के नाम पर इसका नाम इबोला नदी रखा गया इसे रक्त उस्रावी जोर भी कहा जाता है इसके लक्षण गले में कफ इसमें रक्त से खून बाहर आने लगता है इसलिए रक्त उस्रावी जोर भी कहते है इबोला का फैलाव कैसे होता है, संक्रमित जानुवर, सुवर, बंदर, चमगादर या संक्रमित इबोला संक्रमित व्यक्त के सीधे संपर्क में आने से, सीधे संपर्क का मतलब रोगी के पसी ने लार संक्रमित रत के सीधे संपर्क में आएंगे तो यह इबोला का फैलाव होगा उसके अन्यतत इसका एक महत्वपुन कई परिक्षाओं में पूछा गया है कि इबोला का संक्रमर एरो बार्न है कि नहीं अर्थात सांस के द्वारा फैलता है कि नहीं तो इबोला का जो संक्रमर है वो सांस के जरीए नहीं फैलता है अर्थात एयर बार नहीं है उसके बाद आपदा प्रवंधन की संरचनात्मक बेवस्था की गई भारतिय संसद ने वर्ष 2005 में डिजास्टर मैनेजमेंट बिलको पारित किया उसी के अधार पराष्टि आपदा प्राधिकरान का गठन किया गया जिसका अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है और राजय ने इसको अपना मानक मानते हुए न भये बात करेंगे जैसे ITTO, BLI, IUCN आज के बारे में बिश्तरित अध्यान करेंगे आप हमारे 11 Classes YouTube चैनल के प्लेलिस्ट सेक्षन में जाकर परियावरान से संबंधित सभी कक्षाओं को एक साथ एक ही बार में आप लोग देख सकते हैं साथ ही साथ प्लेलिस्ट सेक्षन में समसामईक से जुड़े पुराने महत्वपूर्ण कक्षाओं और नित जो कक्षाओं आएंगी वो भी आप देख सकते हैं आप हमारे चैनल को जादे से जादे लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करें आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार